दोस्तो आज की रेट में हम सभी लोगों के लिए सबसे बड़ी गर्ब की बात है कि दुनिया की जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, जितनी भी ग्लोबल लेवल पर सबसे बड़ी कंपनीज हैं, मैक्जिमम बड़ी कंपनीज में जो CEO हैं, वो भारतिय हैं, तो हमें भ Microsoft उसके भी जो CEO है वो भारतिय हैं साथ ही साथ में एक company आपने नाम सुना होगा Adobe उसके भी CEO भारतिय हैं तो इसको लेकर देखो आज का सबसे पहला question क्या बना है वो समझते हैं देखो आज का एक question बना है कि अभी दुनिया के top 100 CEO की list जारी की गई है किसकी तरब से ये की गई ह Harvard Business Review HBR तो Harvard Business Review की तरब से दुनिया के top 100 CEO की list एक जारी करी गई है जिसमें कि अगर top 10 की बात करें तो top 10 की list में कितने भारतियों को इसमें सामिल किया गया है तो इसका देखो right answer हो जाएगा option number C यानि कि पूरी दुनिया के जो top CEO है उनमें से top 10 में 3 भारतियों को सामिल किया जो कि हम सभी लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है बहुत ज़्यादा talent है हम भारतियों में बस उसको पैचानने की जुरत है तो option number C यहाँ पर सही हो जाएगा यहाँ पर आपको दिखा देते हैं इन तीनों का photo जो कि top 10 की list में सामिल किये गए है अब इन तीनों के ब इस report को prepare किस ने किया है तो इस report को prepare करने वाली agency का नाम है Harvard Business Review HBR यह इसका नाम हो जाएगा कितने CEO की list बनाई है इसने top 100 CEO की list को अभी हाली में बनाया है इस list में number one पर कौन सी company के CEO आते हैं तो इस list में America की एक technology company है जिसका नाम है NVIDIA तो यह NVIDIA company के जो CEO हैं जिनका नाम है Jason's Huang यह number one पर आते हैं चीजों को याद करते हुए चलना जहां पर भी आपको समझ में ना आ रहा हो वीडियो को pause करके screenshot लेना उसको याद जरूर कर लेना हम लोगों का purpose वीडियो देखना नहीं जबकि वीडियो को पूरा समझ के याद करना है इसकी बाद में देखो यहाँ पर भारती मुल्के तीन लोगों को सामिल किया गया है टॉप 10 में जिसमें से छटे इस्तान पर आते हैं Adobe company के CEO जिनका नाम है सांतनु नरायन तो एक कुस्षन तो यहाँ पर यह भी आपसे पूशा जा सकता है कि हाल ही में चर्चा में Adobe company के CEO का नाम बताई है तो आंसर हो गया सांतनु नरायन और जो इस टॉप 10 की लिस्ट में छटे इस्तान पर आये हैं इसी तरीके से अगले CEO का नाम है Mastercard के CEO जिनका नाम है अजय बंगा यह साथ में इस्तान पर है और ऐसा नहीं कि मैं आपको पहली बार बता रहा हूँ मैं नवे इस्तान पर आते हैं यानि कि टॉप 10 में भारतीन भारतियों को सामिल किया गया है पहले हैं Adobe दूसरे हैं Mastercard और तीसरे हैं Microsoft गये तो इतनी सारी चीज़े आपको पता होनी चाहिए इसके साथ ही साथ में यहां पर कुछ हम लोग रिविजन भी करेंगे हम लोग क्या कर यहां पर सुंदर पिचाई का फोटो देख सकते हैं जो कि इस समय गूगल के CEO है यह रहा Google जिसको साइद ही ऐसा कोई होगा जो ना जानता हो उसके बाद में देखो यहां पर एक कंपनी है जिसका नाम है Microsoft Microsoft के CEO का नाम है सत्या नडीला और सत्या नडीला का फोटो भी आप जो कि इस समय microsoft के CEO है इसी कि साथ साथ में एक कंपनी है जिसका नाम है Adobe के CEO का नम है Santanu Narayan का इसका की फोटो भी आप यहांपर देख सकते हैं इसके बात में देखो nokia की CEO को नाम पता होना चाहिए वह भी एक भारति है तो नोकिया के CEO का नम है राजीव सूरी और यहां पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं नोकिया वाला फोन देख सकते हैं so that आपको पता चल जाए एक चीज़ अच्छा कमेंट करके बदाओ नोकिया किस देश की मुबाइल कमपनी है जल्दी से कमेंट करके बदा देना इसके बाद में देखुए के सैंडिस्क नाम की एक कमपनी है जिसका आपने पहले देखा हुआ पैंडराइब बगर आता है इलेक्ट्रोनिक्स में बहुत सारी सामान ये लोग बनाते हैं सैंडिस्क जो है इसके सीओ का नाम है संजय मन होतरा जिनका की फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं I hope आपको समझ में आ गया होगा दोस्तो एक एक वीडियो बड़ी महनत से बनता इस वजह से वीडियो देखने के साथ साथ एक सेकंड का समय निकाल कर वीडियो को लाइक और जितने भी आपके दोस्त हैं सभी की साथ वीडियो को सेयर कर दीजे सही तो वीडियो तो अच्छ मनाया जाता है, तो option C यहाँ पर सही हो जाएगा, 31 October को World Cities Day मनाया जाता है, एक photo भी यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें की लिखो साब साब लिखा है, World Cities Day October 31, यानि कि October 31 को World Cities Day मनाया जाता है इस बार का जो इसका subject है वो है Changing the world Innovations and Better Life for Future Generations यह इस बार का subject हो जाएगा साथी साथ मैं आपको बता दू October का महिना कतम हो चुका है यहाँ पर पूरे October मन्त में जितने भी important दिवस थे, उनको एक जगे पर लाकर यहाँ पर इस PDF में मैंने रखा है PDF डाउनलोड करकी इसका revision कर लेना जल्दी से थोड़ा सा बता देता हूँ जैसे कि 1 October को था International Vradh दिवस अंतर राष्ट्वी एहिंसा दिवस 2 October को विश्व सिक्छक दिवस 5 October को विश्व डाक दिवस 9 October को 7 October को था विश्व परयावरन दिवस अब यह इसी तरीकी से पूरे 30 तारिक 31 तारिक तक जितने भी दिवस हैं सबको मैंने यहाँ पर ले रखा है आप इसको धीरे धीरे विडियो को पॉस करके बढ़ सकते हो या फिर इसका PDF टेलिग्राम से लेकर इसको रिविजन कर लेना इसके बाद मैं देखो अगले कुशिन की तरब चलते हैं निमनलिकित में से किसने हाल ही में एक Preventive Health Tool launch किया है तो यहाँ पर इसका राइट अनसर हो जाएगा Facebook Facebook ने हाल ही में एक Preventive Health Tool को launch किया है Option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा तो Option C यहाँ पर बिल्कुल सही है कि Facebook ने हाल ही में प्रिवेंटिव हेल्थ नाम का टूल लॉंच किया है इसमें क्या होगा इस टूल को उसने अमेरिका में लॉंच किया है जिसमें क्या होगा इसमें आपके स्वास्त से जुड़ी ही जितनी भी जानकारी है वो इसमें सेर करी जाएगी जैसे कि आपका इस फोटो को अगर आप देख पार होगी जिसमें देखो आपका blood test जो होगा BP blood pressure test उसके बारे में हैं इसके बारे में cholesterol level आपका HPV test और और भी बहुत सारे mammography हो गई तो जो भी आपका gender है उस हिसाब से यहाँ पर बहुत सारे test दे सकते हैं जिसमें कि आप एक reminder भी set कर सकते हैं कि कौन सा test आपको कितने दिनों के बाद में करवाना है आप उसकी report को भी यहाँ पर update कर सकते हैं और समय समय पर यह आपको reminders भी बेसता रहेगा इस बज़े से यह बहुत ही important tool है जिसको हाल ही ने facebook ने अमेरिका में launch किया है इस tool का नाम एक बार फिर से देखेंगे preventive health tool जिसको facebook ने हाल ही में launch किया है ठीक है facebook का जो headquarter है वो है California USA में और उसकी जो CEO है उनका नाम है Mark जुकरवर्ण इतना आपको पता होना चाहिए अगला प्रस्नाई की हाल ही में ICC ने किस team के किर्केटर जिनका नाम है साकिब अलहसन पर दो साल का प्रतिबंद लगा दिया है तो हाल ही में आपको भी पता होगा ICC ने अपने official twitter handle से साकिब अलहसन जो की बांगलादेश से बिलॉंग करते हैं बांगलादेश की किर्केट टीम से बिलॉंग करते हैं उनकी किसी एक mediator यानि कि दलाल के साथ में जो WhatsApp चैट है उसका screenshot वहां पर share किया था जिसमें की कुछ गलत तरीके से match की fixing को लेकर बात हो रही थी जिसके लिए उसने हाली में इस चीज़ को screenshot इसका share किया था तो यह बांगलादेश के किर्केटर है जिनका नाम है साकिब अलह परसंद का photo देख सकते हैं जिन पर साब सब लिखा है कि यह बांगलादेश से बिलॉंग करते हैं यहां पर आपको बता दू इस समय यह बांगलादेश की जो test और T20 किर्केट है उसके कप्तान के रूप में भी कारे कर रहे थे जिन पर अभी दो साल का बेहन लगा दिया ग इस ने निमनलिकित में से किस इस्तान पर 31 अक्टूबर से एक भारत स्रेष्ट भारत पर्व का आयोजन किया जा रहा है तो एक पर्व है जिसका नाम है एक भारत स्रेष्ट भारत इसको नई दिल्ली में सुरू किया गया है नई दिल्ली में यहां पर आपकर इसका प्ड़ आप आउजन किया जा रहा है इसका आउजन किया जा रहा है केंद्री विद्याले संगठन के द्वारा जिसमें 25 चेत्रों से अलग अलग फिल्ड से यहाँ पर यह जो एक ओंकार है यह एर इंडिया औप्शन डी यहाँ पर सही हो जागा एर इंडिया ने अपने एक एर लाइन्स के विमान के टेल पर सिक्क धर्म का जो प्रतीक चिन होता है एक ओंकार बनाया है यहाँ पर आप इसका फोड़ो भी देख सकते हैं यह रहा एक उंकार जिसको हाल ही में यहाँ पर इस एर इंडिया के विमान के टेल पर बनाया गया है यह जो विमान है यह आपको बता दूं अम्रित सर से लंदन के बीच में उड़ान भरेगा जो की एर इंडिया की पहली सेवा है जिस पर सिक्क धर्म का प्रतीक चिन जिसका नमें एक को उकेरा गया है यह जो प्लेन है इसमें 256 सीटर यह ड्रीम लाइनर विवान है जो कि यात्रियों को एक विशेश सुभिदा देने के लिए बनाया गया है यहां पर देखो एक ओंकार का मतलब होता है इस्वर एक है यह आपको सब कुछ पता होना चाहिए अगला प्रसमनता ह कि किस देश ने WhatsApp, Facebook पर Message और Call करने के लिए टैक्स लगाने का एलान किया था जिसके विरोध में हुए प्रदरसन के चलते वहां के जो प्रदानमंत्री है प्राइम मिनिश्टर है उनको स्तीपा देना पड़ गया है तो इसका राइट इंसर हो जागा option number C Lebanon option C यहां पर सही हो हो जागा एक country है जिसका नाम है Lebanon उसमें हाल ही में क्या किया था कि वहां की सरकार ने एक ऐसा नियम बनाया था जिसके तहरा आपको WhatsApp पर Message करने में या फिर Facebook पर Message और Call करने में इन सबी सुरुदाव के लिए टैक्स देने की कोशना कर दी गई थी जिसके चलते उनका भारी व साद हरीरी को वहां से स्थीपा देना पड़ गया है हाल ही में कौन पर एक क्यानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है तो भारत का जो पहला राज्य बना है contract farming को लेकर वो बना है तमिल नाडू option c यहाँ पर विल्कुल सही हो जाएगा हाल ही में तमिल नाडू में एक bill पास हुआ है जिसमें कि president ने अपनी महर लगा दी है यहाँ पर आपको बता दूँ कि तमिल नाडू में करसी उपज और पसुदन सम्मिदा खेती और सेवा 2019 को president की मंजूरी मिल गई है इसके इसाब से क्या होगा जितने भी उतार शुड़ाव खेती वारी में आते हैं जैसे कि contract farming जो होती है जिसमें कि किसी भी किसान से एक contract के दौर पर farming करवाई जाती है उस case में क्या होता है कि अगर बांदो कभी पैदावार अच्छी होती है तो उसको ज़्यादा पैसा दिया जाएगा और उसी इसाब से उसका profit भी डिवाइड हो जागा जो कि पहले सुविदा में नहीं था तो यहाँ पर किसानों की इस्तिती में सुदार आएगा जितने भी contract farmers है उनकी जिन्दगी में सुदार आएगा तो इसको लेकर तमिल नाडू जो है भारत का पहला ऐसा राजवना है जिसने contract farming को लेकर जो कानून होते हैं उसको apply अपने राजव में लागू कर दिया है आगे चलते हैं हाल ही में किसकी 125 जैनती पर वित्त मंत्री निर्मला सीता रमन ने एक विसेश इस्मारक सिक्का जारी किया है तो देखो यहाँ पर परमहंस योगा दन इसका right answer हो जाएगा हाल ही में परमहंस योगा दन जी ने जी की 150 जैनती पर भारत की जो इसमें की वित्त मंत्री हैं जिनका नाम है निर्मला सीता रमन उन्होंने एक विसेश इस्मारक सिक्का जारी कर दिया है तो option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर आप इनका photo भी देख सकते हैं जिसमें की निर्मला सीता रमन जी को आप यहाँ पर देख सकते हैं और यह रहा वो सिक्का जिसको हाल ही में launch किया गया है कब किया गया है 125 वी जैनती पर किसके परमहंस योगा नन जी की option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा अंतर राष्ट्री इंटर्नेट दिवस है इसको मनाया जाता है आप लोग बताएंगे सभी लोग इंटर्नेट के इस्तेमाल करते हैं आपको पता होना चाहिए 29 अक्टूबर को अंतर राष्ट्री इंटर्नेट दिवस जो है यह मनाया जाता है option D यहाँ पर बिल्कुल सही ह हो जाएगा साथी साथ में आपको बता दूं 1969 में एक अमेरिका के कैलिफूर्णिया सहर में एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में पहला इलक्ट्रोनिक संदियस बिजा गया था जिसके चलते 29 अक्टूबर को यह सन 2005 से लगातार इंटर्नेट दिवस जो है यह मनाया जाने लगा तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगता है यह चीज़ कमेंट करके जरूर बताया करो मोटिवेशन मिलता है वीडियो को लाइक और शेयर कर देना साथी साथ में आज का सबसे पहला कुशन जिसका आंसर आपको देना है कि मैक्सिकन ग्रैन एपिक्स 2019 किस ने देना आप सभी लोगों को डेल सारा प्यार इसी तरीके से तयारी करते रहें गौड ब्लैस यू ओल